लगातार चार सुपरफ्लॉप फिल्में दे चुके अभिनेता akshay kumar के करियर का बहुत बड़ा दारोमदार शुक्रवार को रिलीज हो रही फिल्म सेल्फी पर टिका है। फिल्म सूर्यवंशी के बाद से अक्षय की चार मेगा बजट फिल्में बच्चन पांडे, सम्राट पृथ्वीराज, रक्षाबंधन और राम सेतु बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप रहीं। इसके अलावा अतरंगी रे और कठपुतली को फिल्म वितरक ही नहीं मिले, जिसके चलते इन दोनों को सीधे ओटीटी पर रिलीज करना पड़ा। फिल्म सेल्फी उनकी इस साल की पहली फिल्म है। akshay kumar अक्सर इस बात को कहते आते हैं कि अपनी फ्लॉप फिल्मों के जिम्मेदार वह खुद हैं और फिल्मों के चुनाव को लेकर उन्हें अपना नजरिया बदलना पड़ेगा। लेकिन अपनी ही बात पर वह गौर भी करते होंगे। सेल्फी देखकर लगता नहीं है। निर्माता करण जौहर की इस फिल्म में akshay kumar एक सुपरस्टार की ही भूमिका में नजर आने वाले हैं, जिसका परिवहन विभाग के एक अधिकारी से पंगा हो जाता है। कभी इस अधिकारी को एक सेल्फी के लिए न मिल पाने वाले इस सुपरस्टार को हालात से मजबूर होकर इसी अधिकारी के दफ्तर आना पड़ता है। अहम के टकराव पर बनी ये फिल्म दक्षिण भारतीय फिल्म ड्राइविंग लाइसेंस की रीमेक है और जिस तरह से बॉक्स ऑफिस पर दक्षिण की फिल्मों की हिंदी रीमेक एक के बाद एक फ्लॉप हो रही हैं, उसे देखते हुए akshay kumar, Emraan hasmi, नुसरत भरूचा, डायना पेंटी और राहुल देव स्टारर इस फिल्म की एडवांस बुकिंग न के बराबर हुई है और सोशल मीडिया पर फिल्म सेल्फी के सितारों की फोटो और वीडियोज की जैसी बाढ़ देखने को मिली है, उसे देखते हुए भी फिल्म को लेकर आम दर्शकों में ज्यादा चाव देखने को नहीं मिल रहा है। आत्मसम्मान जब दिल पर आ जाए।